Welcome to next exam. आज है 24 अक्टूबर 2022 और 24 अक्टूबर 2022 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज के इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारे पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगे और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में तिल दिवस कब मनाया गया है? तो अभी 23 अक्टूबर को तिल दिवस मनाया गया। तिल यानी कि मोल, जो हमारी बॉडी पर मोल होते हैं उनकी एक अलग इंपॉर्टेंस होती है। हमारी बॉडी में कोई भी चीज़ विदाउट रीजन नहीं होती, हर चीज़ की अपनी इंपॉर्टेंस होती है। तो जो बॉडी पर मोल होते हैं, रसायन विज्ञान में इसका अलग ही महत्व होता है। तो रसायन विज्ञान के प्रति उत्साही लोग हर साल 23 अक्टूबर को तिल दिवस मनाते हैं। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अच्छा, अक्टूबर में अब तक जितने भी इंपॉर्टेंट डे मनाए गए हैं सारे मैंने यहाँ पे लिख दिए हैं। तो वीडियो को पॉज करिए और अक्टूबर के सारे इंपॉर्टेंट डे आप बिल्कुल सीक्वेंस में रिवाइज करिए। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में Mercer CFS global pension index में भारत कौन से स्थान पर रहा? तो अभी ग्लोबल पेंशन इंडेक्स जारी किया गया। ये 44 देशों का इंडेक्स है और इन 44 देशों में इंडिया 41वें नंबर पर रहा। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। लास्ट ईयर यानी कि 2021 में ये 43 देशों का इंडेक्स जारी किया गया था। इन 43 देशों में इंडिया 40वें नंबर पर था। अब इस बार ये 44 देशों का इंडेक्स जारी किया गया है। इन 44 देशों में दुनिया की 65% आबादी रहती है और इन 44 देशों में इंडिया की रैंकिंग 41वीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पहली खेलो इंडिया महिला जूडो नेशनल लीग किस शहर में आयोजित की गई? तो अभी नई दिल्ली में पहली खेलो इंडिया महिला जूडो नेशनल लीग आयोजित की गई। तो इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही है। 21 अक्टूबर से 23 अक्टूबर तक खेलो इंडिया महिला जूडो नेशनल लीग अभी नई दिल्ली में आयोजित की गई। इसका आयोजन जूडो फेडरेशन ऑफ इंडिया और खेल मंत्रालय ने मिलकर किया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस शहर में रेड लाइट ऑन गाड़ी ऑफ़ अभियान फिर से शुरू किया गया? ये अभियान शायद आपको याद होगा, रेड लाइट ऑन गाड़ी ऑफ़ अभियान ये दिल्ली में शुरू किया गया था और अब फिर से ये दिल्ली में शुरू किया गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। प्रदूषण को कम करने के लिए और तेल की खपत का भी इसमें बचत होती है, तो रेड लाइट ऑन गाड़ी ऑफ़ अभियान ये दिल्ली में शुरू किया गया। अच्छा, अभी महिला एवं बाल विकास मंत्रालय द्वारा पोषण उत्सव का आयोजन नई दिल्ली में किया गया। दिल्ली के उपराज्यपाल ने कम्युनिटी पुलिसिंग पहल बे केयर शुरू की है। एशियन वस्त्र सम्मेलन का नौवां संस्करण अभी नई दिल्ली में आयोजित हुआ। अरविंद केजरीवाल ने make India number one mission शुरू किया और स्वर सम्राट फेस्टिवल का दसवां संस्करण अभी नई दिल्ली में शुरू हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा राज्य अरुणोदय नगद लाभार्थियों की सूची में संशोधन करेगा? तो अरुणोदय योजना ये कहाँ शुरू हुई थी? ये असम में शुरू हुई थी और अब असम सरकार अरुणोदय नगद लाभार्थियों की सूची में संशोधन करेगी। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अरुणोदय योजना, इस योजना के तहत लाभार्थियों को बारह सौ पचास रुपए अनुदान प्रति माह मिलता है। अब इसके लाभार्थियों की सूची में असम सरकार संशोधन करेगी। अब असम तो ये है मैप में असम। असम की कैपिटल क्या है? दिसपुर। असम के चीफ मिनिस्टर कौन है? हिमंता बिस्वा शर्मा। और असम के गवर्नर कौन है? जगदीश मुखी। अच्छा, अभी कट्टी बिहू त्योहार ये असम में मनाया गया। अच्छा, असम में और कौन से त्योहार मनाए जाते हैं? बगरुम्बा, भोरताल, झुमुर, ये असम के त्योहार हैं। अच्छा, गृह मंत्री अमित शाह ने अभी असम में पुलिस अधीक्षकों के सम्मेलन का उद्घाटन किया। अभी राज्य सरकार ने विद्यारथ स्कूल ऑन व्हील्स परियोजना शुरू की। पवन कुमार बोर ठाकुर ये असम के नए मुख्य सचिव नियुक्त हुए और असम के चीफ मिनिस्टर ने 1000 मॉडल आंगनवाड़ी केंद्रों का शुभारंभ किया। अच्छा, असम में कौन कौन से नेशनल पार्क हैं? काजीरंगा, मानस, ओरंग, डिब्रू सैखोवा, रायमोना और देहिंग पटकई नेशनल पार्क। ये असम के इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क हैं, जिनमें से काजीरंगा नेशनल पार्क सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ये एक सींग वाले गेंडे के लिए फेमस है और एक सींग वाला गेंडा भारत में किन दो राज्यों में पाया जाता है? असम और पश्चिम बंगाल। यही दो राज्य हैं जहां पे एक सींग वाला गेंडा पाया जाता है। और ये जो काजीरंगा नेशनल पार्क है ये सैटेलाइट फोन से कनेक्ट होने वाला इकलौता नेशनल पार्क बन गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में youth business international global young entrepreneur of the year 2022 पुरस्कार किसे दिया गया? तो ये निरंजन ओवल को दिया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। कंप्यूटर गेमिंग उपकरण निर्माता सेम फोर्ज इंजीनियरिंग के हैं निरंजन ओवल।
इन्हीं को ये अवार्ड दिया गया। अच्छा, अभी 2022 के सर सैयद उत्कृष्टता पुरस्कार से बारबरा मेटकाफ को सम्मानित किया गया। रतन टाटा को समाज सेवा के लिए सेवा रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। कर्नल स्वरूप सिंह ने अल्ट्रामैन इंडिया का खिताब जीता है और रॉक्सी कोल ने 2022 देवेंद्र लाल मेमोरियल मेडल प्राप्त किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने खाद्य श्रेणी में सबसे लोकप्रिय जीआई पुरस्कार जीता है? तो अभी हैदराबादी हलीम ने खाद्य श्रेणी में सबसे लोकप्रिय जीआई टैग प्राप्त किया है। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है। हैदराबादी हलीम ये क्या है? ये एक टाइप की नॉन वेज खिचड़ी होती है जिसमें मटन भी होता है, दाल भी होती है, दलिया भी होता है। तो ये एक टाइप की नॉन वेज खिचड़ी होती है, इसको अभी जीआई टैग मिला है। अच्छा, जीआई टैग की बात है तो बिहार के साई लीची को जीआई टैग मिल चुका है, बिहार के ही जरदालू आम को जीआई टैग मिल चुका है, कश्मीर के केसर को जीआई टैग मिल चुका है, नागालैंड के नागा खीरा को जीआई टैग मिल चुका है, झारखंड की सोहराई और खोबर आर्ट को जीआई टैग मिला है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट जीआई टैग हैं, ये आप याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस बैंक ने डी एक्स 2022 पुरस्कार प्राप्त किया? तो अभी कर्नाटक बैंक ने डी एक्स 2022 पुरस्कार प्राप्त किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अच्छा, कर्नाटक बैंक, इसकी स्थापना कब हुई? 1924 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मंगलुरु में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे एमडी कौन है? महाबलेश्वर एमएस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में हीट वेव के कारण भारत को सकल घरेलू उत्पाद में कितने प्रतिशत का नुकसान हुआ? तो अभी हीट वेव की वजह से अपने देश भारत को सकल घरेलू उत्पाद में 5.4% का नुकसान हुआ। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में लेफ्टिनेंट गवर्नर बीके सक्सेना ने कितने जिला सैनिक बोर्डों की स्थापना को मंजूरी दी? तो दिल्ली के लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं बीके सक्सेना, इन्होंने अभी दिल्ली में चार जिला सैनिक बोर्डों की स्थापना को मंजूरी दी। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे कर्नाटक रत्न पुरस्कार दिया जाएगा? तो अभी पुनीत राजकुमार को मरणोपरांत कर्नाटक रत्न पुरस्कार दिया जाएगा। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये थे अभिनेता पुनीत राजकुमार, इनको अभी मरणोपरांत कर्नाटक रत्न पुरस्कार दिया जाएगा। अब कर्नाटक, तो ये है मैप में कर्नाटक। कर्नाटक की कैपिटल क्या है? बेंगलोर। कर्नाटक के चीफ मिनिस्टर कौन है? बसवराज बोम्मई। और कर्नाटक के गवर्नर कौन है? थावर चंद्र गहलोत। अच्छा, अभी कर्नाटक सरकार ने विधानसभा में कन्नड़ भाषा व्यापक विकास विधेयक 2022 पेश किया। कर्नाटक के राज्यपाल ने धर्मांतरण विरोधी विधेयक को मंजूरी दी।
कर्नाटक सरकार ने कृषि को बढ़ावा देने के लिए ऐसा आउटरीच के साथ समझौता किया है और अभी एसबीआई ने स्टार्टअप के लिए डेडिकेटेड पहली ब्रांच कर्नाटक के बेंगलुरु में खोली है। कर्नाटक सरकार ने खिलाड़ियों को दो प्रतिशत आरक्षण देने की घोषणा की है और गाय गोद लेने के लिए पुण्य कोटि दत्तू योजना शुरू करने वाला पहला राज्य कर्नाटक बना है। अच्छा कर्नाटक में बांदीपुर नेशनल पार्क है, अंसी नेशनल पार्क है, नगरहोल नेशनल पार्क है, बनरघट्टा नेशनल पार्क है और कुद्रेमुखा नेशनल पार्क है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस आईआईटी ने 2021-22 के लिए राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा पुरस्कार जीता है? तो अभी आईआईटी मद्रास ने 2021-22 के लिए राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा पुरस्कार जीता। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अच्छा, अभी शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने आईआईटी दिल्ली में आई इंक्यूबेटिव का उद्घाटन किया। भारतीय भाषा प्रौद्योगिकी को बढ़ावा देने के लिए आईआईटी मद्रास ने नीलेकड़ी केंद्र लॉन्च किया है। आईआईटी कानपुर ने निर्माण त्वरक कार्यक्रम शुरू किया और आईआईटी कानपुर ने अंतरिक्ष रोबोट के लिए जैव प्रेरित कृत्रिम मांसपेशी विकसित की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश में राष्ट्रपति की शक्तियों को कम करने वाला संवैधानिक संशोधन पारित किया गया? तो अभी श्रीलंका में राष्ट्रपति की शक्तियों को कम करने वाला संवैधानिक संशोधन पारित किया गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब श्रीलंका, तो ये है मैप में श्रीलंका। श्रीलंका की कैपिटल क्या है? कोलंबो और Sri Jayewardenepura Kotte. Colombo commercial capital है और श्री जयवर्धनेपुरम कोट्टे एडमिनिस्ट्रेटिव कैपिटल है। श्रीलंका की करेंसी क्या है? श्रीलंकन रूपी। श्रीलंका के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? दिनेश गुणवर्धन। और श्रीलंका के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? रनिल विक्रमसिंघे। अच्छा, ये जो आपको मैप में श्रीलंका दिख रहा है, यहाँ से एक क्वेश्चन बनता है कि इंडिया और श्रीलंका के बीच में कौन सी खाड़ी है? तो इंडिया और श्रीलंका के बीच में है पाक की खाड़ी। इसे शुद्ध हिंदी में पाक जल डमरू मंडल कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में डीजीसीए ने किस राज्य के जयपुर हवाई अड्डे को लाइसेंस प्रदान किया? तो जयपुर हवाई अड्डा ये उड़ीसा में है और इसको अभी डीजीसीए यानी कि directorate general of civil aviation ने लाइसेंस प्रदान किया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अब उड़ीसा, तो ये है मैप में उड़ीसा। उड़ीसा की कैपिटल क्या है? भुवनेश्वर। उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर कौन है? नवीन पटनायक। और उड़ीसा के गवर्नर कौन है? गणेशी लाल। अच्छा, उड़ीसा में है व्हीलर द्वीप और व्हीलर द्वीप का नाम बदल के एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप किया गया। उड़ीसा दिवस या उत्कल दिवस कब मनाया जाता है? एक अप्रैल को। अभी उड़ीसा सरकार ने संविदा भर्ती को पूरी तरह से समाप्त किया है। अश्विनी वैष्णव ने भुवनेश्वर में भारत के पहले एल्यूमिनियम फ्रेट रैक का उद्घाटन किया।
उड़ीसा में हैंगिंग सोलर फेंसिंग लगाई गई है। उड़ीसा में कलिंगा स्टेडियम में फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप शुरू हुआ है। अच्छा, बात उड़ीसा की है तो उड़ीसा में सुनाबेड़ा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, कोटागढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, नलवन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, वाईसीपल्ली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, देवरीगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और गहिर मठ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। उड़ीसा में चिल्का लेक है, ये भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की लेक है। उड़ीसा में रसीकुलिया बीच है और गोल्डन बीच है। अभी उड़ीसा के दो गांव, इनको सुनामी रेडी डिक्लेयर किया था यूनेस्को ने। अब वो दो गांव कौन से हैं? नोलिया शाही और वेंकट रायपुर। अच्छा, उड़ीसा में लिंगराज टेम्पल है, कोणार्क टेम्पल है और जगन्नाथ टेम्पल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जून 2023 में कौन चंद्रयान थ्री लॉन्च करेगा? तो अभी इसरो जून 2023 में चंद्रयान थ्री लॉन्च करेगा। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है। अब इसरो यानी कि इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, इसकी स्थापना कब हुई? 1969 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? बेंगलुरु में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे चेयरमैन कौन है? एस सोमनाथ। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में हरून रिपोर्ट के अनुसार भारत के सबसे उदार व्यक्ति कौन बने? तो एचसीएल के फाउंडर शिव नाडर अभी हरून रिपोर्ट के अनुसार भारत के सबसे उदार व्यक्ति बने। यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज्यादा से ज्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीजें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में एफएटीएफ ने किस देश को चार साल बाद ग्रे लिस्ट से हटाया है? तो चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh R C, I N D R E S H R C, Instagram पर इंद्रेश आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any agitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज के वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज के वीडियो का टारगेट है चालीस हज़ार लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.